नमस्कार दोस्तों, कंप्यूटर नेटवर्क के लेक्चर सीरीज में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे sub layer of data link layer. इसके प्रीवियस लेक्चर में हमने data link layer के कई सारे प्रोटोकॉल्स और मैकेनिज्म को देखा था, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे इसके सब लेयर को। तो यहाँ पे आप हम देखेंगे कि data link layer कितने सब लेयर में डिवाइड होता है और एक एक सब लेयर को क्या वर्किंग है, उसका कैसे काम करता है, वो सारा चीज़ हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले हम देखते हैं सिनारियो data link layer कहाँ पे स्टैंड करता है। तो देखिए, जो भी हम ओ एस I model की रेफरेंस अगर देखते हैं तो सबसे बॉटम पे आपका क्या था, फिजिकल लेयर। जस्ट इसके ऊपर आपका लेयर क्या था, data link layer, और इसके ऊपर क्या था आपका नेटवर्क लेयर। तो data link layer कहीं ना कहीं फिजिकल लेयर और नेटवर्क लेयर के बीच में काम करता है। और data link layer की अगर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी देखें हम तो क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, flow control, framing, physical addressing, error control and media access control. ये सारा चीज़ें हम data link layer के लेक्चर में हमने डिटेल में कवर किया था कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या होते हैं, ठीक है। और इसके रिलेटेड कुछ प्रोटोकॉल्स को भी डिस्कस किए थे। तो वन बाय वन अगर हमारे लेक्चर सीरीज को आप फॉलो करेंगे तो इससे आप अवेयर होंगे। और इस पूरे लेक्चर्स के जो भी लेक्चर सीरीज हमारा चल रहा है, इसके अगर हैंड रिटन आपको नोट्स चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोट्स मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और ईजिली आप लेक्चर को अंडरस्टैंड करते हुए आगे मूव कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं कि data link layer, अगर data link layer की हम बात करते हैं तो यहाँ पे इसको दो सब लेयर में डिवाइड किया जाता है। मतलब इसका जो टोटल वर्किंग है कहीं ना कहीं टू पार्ट में होता है। तो पहला सब लेयर जो है उसको हम कहते हैं LLC, जिसका फुल फॉर्म है logical link control, एंड दूसरा है आप R D L C. L L C और DLC दोनों का मीनिंग सेम है, डिफरेंट डिफरेंट बुक में या नोट्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट नेम से जाना जाता है। तो logical link control कहें या फिर हम data link control कहें, दोनों का मीनिंग सेम है। तो एक तो data link layer का एक पार्ट ये हो गया, ये पार्ट क्या करता है, और दूसरा पार्ट होता है आपका MAC sublayer, जिसको हम कहते हैं मीडियम एक्सेस कंट्रोल, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो LLC या DLC है, ये सब लेयर कहाँ स्टैंड करता है, जो data link layer का सेकेंड पार्ट है MAC, MAC sublayer और नेटवर्क लेयर के बीच में स्टैंड करता है। तो कहीं ना कहीं MAC sublayer और नेटवर्क sublayer को आपस में कम्युनिकेट कराने का काम करता है आपका LLC, ठीक है। और जो MAC sublayer है, MAC sub layer data link layer की मैक्सिमम रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेता है। मैक्सिमम रिस्पॉन्सिबिलिटी से मतलब समझिएगा कि यहाँ पे ही MAC sublayer के अंदर आपका फ्रेमिंग होता है, इसी से आपका फिजिकल एड्रेसिंग होता है, यहीं पे एरर कंट्रोल होता है और यहीं पे मीडिया एक्सेस कंट्रोल भी होता है। केवल केवल जो data link layer का जो फ्लो कंट्रोल है रिस्पॉन्सिबिलिटी वो इसमें आता है LLC में। तो यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आप देख रहे हैं तो LLC केवल केवल कवर करता है किसको, फ्लो कंट्रोल को, और बाकी जो चारों रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये सारे किस में आते हैं, MAC sublayer में। ठीक है, अब MAC sublayer को और समझने के लिए डिटेल देखिए, जो अगर हम देखें तो जो भी प्रोटोकॉल्स हैं, जैसे आपका इस O S I reference model की बात करें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर हार्डवेयर दोनों का रोल होता है, क्योंकि हार्डवेयर पार्ट से भी के थ्रू ही आपका डेटा कम्युनिकेट होगा। आइदर कोई मीडियम हो, आइदर आपका ईथरनेट हो, वाईफाई हो, ब्लूटूथ हो, उसी के थ्रू डेटा ट्रांसफ़र करता है। तो जो सॉफ्टवेयर पार्ट का सॉफ्टवेयर पार्ट की तरफ काम करता है वहाँ पर रोल आता है LLC का। अगर हम हार्डवेयर पार्ट से देखें तो हार्डवेयर पार्ट के ज़्यादा क्लोज होता है आपका MAC sublayer, और MAC sublayer में सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका फिजिकल एड्रेसिंग, जिसको हम MAC एड्रेस कहते हैं। हर कंप्यूटर सिस्टम का एक यूनिक MAC एड्रेस होता है, उस वो प्रोवाइड करता है आपका MAC sublayer. ठीक है, और डिटेल में इसको हम देखते हैं एक एक काम को, क्या क्या इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। जैसे अगर logical link control जिसको हम LLC या data link control जिसको हम DLC कहते हैं, तो इसका फर्स्ट काम है handle communication between network layer and MAC sub layer. तो आप देख रहे होंगे कि किसके बीच में कर रहा कम्युनिकेशन काम, नेटवर्क लेयर और MAC sublayer के बीच में। Second, L L C provide flow control. हमने बताया कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है नेटवर्क data link layer की, उसकी फ्लो कंट्रोल की रिस्पॉन्सिबिलिटी LLC प्रोवाइड करता है। फ्लो कंट्रोल से मतलब कि अगर आपका कोई नेटवर्क है उसमें नंबर्स ऑफ सिस्टम है, ठीक है, तो इसके बीच में जो डेटा का ट्रांसफ़र है वो फ्लो इजीली हो, वहाँ पे कोई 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 न कोई ऐसा एरर न आए फ्रेम में, मतलब फ्लो कंट्रोल इजी हो जाए। Second, allow multi point communication over network. Multi point में यही देख रहे हैं आप, एक कम्युनिकेशन नेटवर्क कितने पॉइंट है, मल्टी पॉइंट है, तो मल्टी पॉइंट में आपका अलाउ करता है कम्युनिकेशन के लिए। Next, frame sequence number. अभी जस्ट अगर हम पीछे लेक्चर में बात करें तो प्रीवियस लेक्चर में हमने वहाँ पे फ्रेम लिया था, कई सारे फ्रेम जो विंडो साइज लेके चल रहे थे, जनरली हम प्रोटोकॉल्स की बात कर रहे थे प्रीवियस लेक्चर में, तो वहाँ पे फ्रेम को सीक्वेंस नंबर दिया जाता है कि जिस सीक्वेंस नंबर में सेंडर से जा रहा है उसी सीक्वेंस नंबर रिसीव हुआ या नहीं हुआ रिसीवर साइड, उसके लिए तो जो फ्रेम सीक्वेंस नंबर असाइन करता है वो भी कौन करता है, आपका LLC या जिसको हम DLC sublayer कह सकते हैं। अगर मीडियम एक्सेस कंट्रोल की बात करें जिसको शॉर्ट में MAC कहते हैं। अच्छा, एक चीज़ और, अलग अलग बुक में अलग अलग नेम से या इंटरनेट रिसोर्स पे जाएंगे तो कहीं पे इसको मीडियम एक्सेस कंट्रोल कहा जाता है, कहीं पे मीडिया एक्सेस कंट्रोल और कहीं पे मल्टीपल एक्सेस कंट्रोल भी कहा जाता है। तो जनरली हम इसको MAC मीडियम एक्सेस के नाम से भी जानते हैं। तो इसकी अगर हम बात करें कि वर्किंग का, तो क्या क्या काम करता है। It is responsible for encapsulating frame. Framing का जो मैंने बताया यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फ्रेमिंग का काम कौन करता है, यही आपका करता है medium access control. Add header and trailer, जब हम फ्रेम को डिटेल में डिस्कस कर रहे थे तो मैंने आपको वहाँ बताया था कि जब सेंडर से रिसीवर साइड डेटा जाता है तो सेंडर का इन्फॉर्मेशन और रिसीवर का इन्फॉर्मेशन कहाँ पर रिसीव होना है वो सारा इन्फॉर्मेशन कहीं हेडर और टेलर में ही रखा जाता है। ठीक है। Next, it perform access control to avoid collision. Collision means जैसे सपोज करें नेटवर्क है, यहाँ से डेटा सेंड हो रहा है और उसी से यहाँ भी डेटा सेंड कर दिया, ये भी डेटा सेंड कर रहा है, ये भी डेटा डेटा सेंड कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ये क्या कर जाएंगे, कोलिजन कर जाएंगे, आपस में कोलैप्स कर जाएंगे। तो इससे प्रोटेक्शन के लिए भी मीडियम एक्सेस इसको प्रोवाइड करता है फैसिलिटी, जिससे कोलिजन कम से कम हो। नेक्स्ट है it provide protection against transmission error. Transmission error मतलब जैसे सपोज इस सिस्टम से इस सिस्टम पर डेटा जा रहा है तो बीच में डेटा आपका कहीं ना कहीं लॉस ना हो जाए, ट्रांसमिशन एरर ना हो, वो आपका भी फैसिलिटी प्रोवाइड करता है यही MAC sublayer. तो होप सो कि इस कंसेप्ट को बहुत ही ईजिली समझ में आ गया है आपको। बहुत छोटा टॉपिक था ये, तो इसको हम यहीं बाइंड करते हैं। लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में हम मीडियम एक्सेस कंट्रोल या मीडिया एक्सेस कंट्रोल के जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम इन सारे में बात करें MAC sublayer का, तो MAC sublayer तो इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन इसमें भी जो मीडिया एक्सेस कंट्रोल है इसके बहुत सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं, तो उस प्रोटोकॉल्स को डिटेल में वन बाई हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर से। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.